कि लोने मस्कार दोस्तों आज हम आपको सिखाने वाले हैं जो मल्तिमीटर है तो मल्तिमीटर से हम ऐसी वल्टेज और Muse Bill डेखते रहे हैं हमारी वीडियो पर आप नए हो तो हमारा वीडियो को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और पास वाले लाइकर पर क्लिक करना मद भूलिए क्योंकि यह से नए वीडियो की नए टेकनलोजी के रिलेटेड कोई भी वीडियो हो तो इसके वीडियो पहले आपको मिल जाए तो दोस्तों आप मैं आपको बताऊंगा यह मल्टी मेंटर से मेजर करते हैं दोस्तों पहले देख लिए यह तेस्टर आपको च्याक करके बताने वाला हुँ देख लिए इधर आपको लाइट्स हो कर रही होगी देख लिए इधर इस यह ब्लिंक हो रहा है वह तुट तेस्टर थे नाथ छेक करके बता है देख लीजिए और मैं आपको multim से चेक करके बता हूंगा तो मल्टी मिटर को पहले करने के लिए आपके पास मल्टी मिटर होना होनाterior म理्या जैर्च में तो मल्टी मिटर को यहां पर पहले ओप पोजिशन में मल्टी मिटर है हमारा और यहां पर यह यहां पर सो कर रहा होगा दिख लिए इधर मैं वोल्टेज के रखा हुं मैं अभी में र ड्रक को lorsqu यह START व को यह पे Сिमंबो्ज आपको ध्यान रखना है का वल्टेज है यह हमारा s का सिंंबोल है तो दोस्तों दिख लेजिए यह हमारा व्उल्टेज का सिंबोल है यह ऐग Q n सिंबोल होता है जी Y तो आपको घर में ज्यादा वोल्ट के रखना पड़ेगा तो जो भी रेंसे ज्यादा वाली रेंज में आपको सीलेक करके रखना पड़ेगा दोस्तों यहाँ पर देख लेगे मैं यहाँ पर सिलेक किया हुआ है यहाँ पर जो मल्टी मिटर का नौब सिलेक हुआ 600 वाल्ट ACP मैंने सिलेक किया है तो अब इसको चेक करेंगे हम मल्टी मिटर से दोस्तो यह switch में on करता हूँ, इसके साथ आपको बताने वाला हूँ, यह multimeter का जो दो टर्मिनल लता है, यह हमारा negative है, जो common terminal यहाँ पर आपको लगाना है, common की जगह लगाना है, और यहाँ पर voltage, ohm, millions में यहाँ पर terminal लगाना है, multimeter का, तो यह दो टर्मिनल लगाना है आपको इसके बाद आपको यहाँ से जो एसी सप्लय आरा है, मैं आपको live proof बताने वाला हूँ, देख लिजिए, यहाँ पर मैं अब इसको select करता हूँ, तो यहाँ पर यह range में रखके, मैं यहाँ पर आपको तेज करूँगा, बताऊँगा, देख लिजिए, यहाँ पर मैंने इसक on कर दिए, इधर रखना है, मेरा जो लखाय में यहाँ पर जो voltage की range multimeter 600 volt range में लखा है, AC का symbol दिखा दिए, यहाँ सिलक करना है, आपको घर पे भी, यहाँ पर दो ट्रे में इसमें लगाता हूँ, देख लिजिए, आपको यहाँ पर सो कर रहा है, तो त्वैंटी थर्ट, अ यहाँ पर voltage हो कर देता हूँ, वल्टेज जाए, यहाँ सिलक करता हूँ, तो वल्टेज दिखा दिखा दिए पर रहा है, 235 volt AC हमको अभी, मल्टी में सो कर रहा है, यहाँ को range में रखी है, 600 volt AC में रखी हूए, दोस्तो देख लिजिए, इधर में आपको बता दिया, AC voltage, अब बताने वालों, मैं DC voltage के बारे में, और हम आपको बताएंगे, DC volt के बारे में, तो DC volt आपको सिलक करना है, DC volt यहाँ पर 0 कर दिया है, देख लिजिए, इधर मैंने 0, यहाँ पर सिंबोल देख सो कर रहा होगा, आपको AC का सिंबोल है, तो AC का सिंबोल कुछ ऐसा होता है, देख लिजिए, यहाँ पर एक लाइन खीची हो, इसके बाद निचे डॉट डो दिखा है, वी तो वाल्टेज होता है, यह DC का सिंबोल है, और यह हमारा AC का सिंबोल है, तो DC का सिंबोल दिखा देएंगे, पड़ा DC की रे 19.5 वाल्ट, DC वाल्टेज है, यहाँ पर लिखाया DC वाल्टेज, तो इसको हम चेक करके आपको बताने वाले DC वाल्ट कैसे मेजर करते हैं, तो मल्टी मिटर से हमने पहले यहाँ पर सिलक करना है, आपको DC वाल्टेज हमने 20 वाल्ट पर सिलक किया है, DC वाल्ट, और हम मेजर आपको बताएंगे तो यहां पे दो टर्मिनल डीसी वल्टेज का फो देखंट लीजिए यहां ऑ्पश कर रहा होगाई दीजे वोल्टेज ह sytu यहँश मेंडे इसमाल इसलेक आपको ट्रा थो पॉइंट सेटर्ध रहा है डीसमालट दोस्तों देख़ लिजा है दिचि वंटेज है घृत ने के लिए आपको रखना पड़ेगा एसकी जगह हो रूंटे करना क्योंकि यह दोनों रेंज में अपना मल्टिमीटर खरब हो जाएगा इसलिए आपको बहुत आसान इसे ध्यान के का काम करना पड़ेगा एसी वोल्टेज में कैसे चेक करना है तो दोस्तों इसलिए मैंने यह वीडियो पता है कि घर पे आप एसी वोल्टेज और कहीं चा होग सकते हो दोस्तों आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा थो हमारा वीडियो आपको चला है तो हमारी चैनल को सस्क्राइब कीजिए लाइव कीजिए और पास वाले यह क्लिक करना मत बूलिए किसी ऐसे में वीडियो ना ळाता हूँ गा दो स्थो मिलते हैं अगले